सब्सक्राइब करें आज हम लोग सेट्स की थर्ड एकसाइज करेंगे और इसके लिए जो बेसिक होगा मैं आपको थोड़ा से बता दूंगा पांच मट में वाफिस काद हम लोग एकसाइज स्टार्ट कर देंगे ठीक है और बागी जिन्हों ने भी एकसाइज 1.1 1.2 नहीं क कर लें और रिलिष्ट मेँ मिल जाएगा आप कर सकते हैं चले सबसेट के हो नहीं सबसेट आई बूसेट क्या हमने अभी तक सबबदा बंदाना है ठीक है तो सबसेट के लिए एक सैट लेमें 1, 2, 3, 4 है तो देखो इसके सारे element इसमें लाई कर रहे हैं तो हम कह सकते हैं A, A जा subset of B फिर subset को मैं ऐसे भी ले सकते हैं A subset of B किलियर मतलब क्या A के जो सारे element अगर B में है तो इसको subset ले सकते हैं अब कहने के लिए देखो इसको बहुत सारे हो सकते हैं यह तो मैंने एक्जामपर लिया 1, 2, 3 तो मैं यहाँ पर A को ऐसे भी लिए सकता था 1, 2 तब भी तो 1, 2 इसमें लाई कर रहे हैं तो यह भी तो A subset है तो ऐसे कितने सबसेट लिख सकते हैं तो याद रखना कि कोई सेट के लिए 2 की पावर N सबसेट लिख सकते हैं नंबर ओफ कोई बाइट कुशन आ जाया जाए अब जब्जेक्टिव नंबर ओफ सबसेट कितने होते हैं तो की पावर N यानि कि अगर किसी भी सैट में सबोच करू मैं एक सबसेट नबर ऑफ एलिमेंटस एन्ब वह नंबर ओफ एलिमेंटस तो अगर सेट मैं दो गए सबसेट हूं इसकेक तो टूकी पावर्ट बंकर सकते हो एक लिख सकते हूं एक वनटू भी ही लिख सकते हो जो है ठीक है और एक फाइल जो होता है वो सब का सबसेट होता है यहाद रखना है तो एक पर कंचूट कर लेते क्या है पहले सबसेट कह Het मतलब है इसा सेट जिसमें जिसके element दूसरे set में लाइक कर रहे हो तो हम बोल सकते हैं इस सबसेट अब भी अब बात आती है कितने सबसेट लिख सकते हैं तो एक फॉर्मॉला है नंबर और सबसेट का टू की पावर एन यानि कि किसी भी सेट में कर दो एलिमेंट तो चार सबसेट होंगे तो कैसे लिखना आपको element को अलग-अलग करके, जैसे 1 को अलग कर दिया, 2 को अलग कर दिया, combine करके भी लिख सकते हैं, जो है set, और 5, ठीक है, null set जो था, वो सबका subset होता है, इस तरीके से हम subset लिखते हैं, बागी exercise में भी question दो, और clarity आगी, कि 3 के लिए कैसे लिख रहे हैं, 2 की power 3, 8 आएंगे, तो 8 को कैसे लिखेंगे, वो exercise में clear हो जाएगा, बस basic कितना है, फिर a super set, if a subset of b, जैसे यह example था, then b is super set of a, तो b को क्या बोला जाता है, super set, a हो गया subset, b हो गया super set, जिसमें सारे element like करेंगे, next power set, क्या लिखा है, the collection of all subset of set a, collection of all subset, किसी भी set के जो subset है, उनके collection को power set बोलते हैं, जैसे कि मैंने एक set लिया था, 1,2 और यह इसके subset लिखें, मैंने 4, 1,2,3,4, इनके collection को, जैसे अगर मैं इसको set a बोल दूँ, तो इसका collection बनाना है, collection मतलब set में लिखना है, यह element बन जाएंगे, set को कैसे लिखते हैं, एक curly bracket बहार आएगा, और इसको close कर देगा, और यह इसके element बन जाएंगे, और यह क्या है, collection of subset, क्या है, collection of subset, इस collection को ही power set बोलते हैं, तो वो बन जाता पी ए, power set of a, clear, मतलब किया, किसी भी set के अगर हम subset लिखते हैं, तो उनको अगर bracket में close कर देए, यह एक set बना दे, तो बन जाता है power set, ठीक है, तो यह भी clear हो गया, super set clear हो गया, power set, last है, proper subset, proper subset यही है कि जैसे set a, one, two, three है, ठीक है, लेकिन a, b की equal तो नहीं है, क्योंकि यह four इसमें line नहीं कर रहा है, तो इसको proper subset बोलते हैं, मतलब कई बार objective question आ जाए, तो proper subset लेखा हो तो आपको proper subset टिक करना है, ठीक है, इस तरीके से sign लगाना है, ठीक है, मतलब एक equal to भी नीचे आ जाएगा, संग्या गया, तो इस तरीके से आपको याद रखना है, ठीक है, बेसिकलिए आपको subset पर ज्यादा focus करना है, इसी पर question है, और एक interval का भी concept है, वो questions में ही direct समझ में आ जाता है, तो मैं उसी में आपको करवा दूँगा, कोई भी जरुत जरुत नहीं अलग से, ठीक है, तो आप ये note कर लें, ठीक है, और चलिए exercise स्टार करते हैं, तो first question है, इसमें seven parts है, first question है, make the correct statements by filling the symbol subset or not subset in the blank spaces, तो ये और ये रखें seven parts, इसमें check करना है, किसमें subset आएगा, किसमें not subset आएगा, देखो, अब ही subset के वारें क्या पढ़ाता है, कि जो LH, अर हम बोलते हैं A subset of B, तो इसके सारे element B में आते हैं, यहीं तो मतलब हुआ, तो यह भी कह सकते हैं, यह छोटा है, यहीं smaller है, smaller मतलब समझाने के लिए, कि LH side जो होगी, मतलब यह वाली जो side होगी, उसमें कम element होगा, छोटा part होगा, और यह इसका बड़ा part होगा, क्योंकि इसमें ही सारे element लाई करेंगे, ऐसी तो मतलब है, तो जिसमें इतने सारे question में, जिसमें LH side जो है, उसमें छोटा part आना चाहि तो हम सबसेट sign लगाएंगे, दर्वाई नहीं लगाएंगे, चलिए, 234 यहाँ है, 1234, सारे element इसमें लाई कर रहे है, 234, 234, और यह छोटा part है, इसका, इसलिए subset हो गया, ठीक है, ABC, अब यहाँ पे तो BCD है, अलगी कहानी है, तो यह subset नहीं होगा, X is a student of 11th class, X is a student of a school, अब मैंने क्या बोला था, अब मैंने आपको उताया था, कि LH side जो भो छोटा होना चाहिए, और वो इसका part होना चाहिए, यह बताओ, चीज fix है, radius 1 है, यह एक definite चीज दे रखी, छोटा part है, और यहाँ पर लिखा, X is a circle in the plane, इन में तो कुछ भी circle हो सकता है, radius कुछ भी हो सकती है, तो यह बड़ा part है, और यह छोटा part हो, यह subset है, लेगि हम तो इसके लिए बताना है, तो यह subset नहीं होगा, उल्टा है, यह triangle, X is a triangle in the plane, triangle में हर type का triangle आ जागा है, यह बड़ा part है, और equilateral triangle में definite है, equilateral triangle, तो यह छोटा part हो, जो इसमें लाई भी करेगा, तो subset हो जाएगा, X is an even natural number, और X is an integer, अब integer का part होता है, natural number, ठीक है, तो इसमें even natural number भी आ जाएंगे, integer में सारी value आ जाती है, minus plus वाली भी और 1, 2, 3, sub होगा, और even natural number है, तो 2, 4, 6, वो भी लाई करेंगे, तो यह छोटा part है, तो यह subset हो जाएगा, तो आई होब आपको सम्में आ गएगा, नोट कर ले, चली next करते है, तो next second question भी subset भी है, लिकाए एक जमेंगे, whether the following statements are true or false, आपक सम्में आएगा, देखो, जैसे मैं एक set लिखूँ ए, 1, 2, 3, 4, ठीक है, तो अगर मैं 1 की बात करूँगा, तो यह belong करेगा, और 1 पे bracket लगा दूँगा, तो subset होगा, क्योंकि subset में क्या होता, bracket जरूर होता है, ऐसे याद रखने आपको, subset होगा, उस particular element पे, ठीक है, और अग तो ब्लॉंग, और अगर इस element पे bracket आजए, तो subset, बस इस चीज को दियान रख लिए, तो आग एक सारे question हो जाएंगे, चलिए अब चिकालते हैं, इदर है A, B, C, तो A, B इसका part है, तो यह नहीं subset है, और यह जबकि नॉट subset लिखा है, तो यह हो जाएगा false, ठीक है, A, E, subset of X is a vowel in the English alphabet, vowel कौन कौन से होते है, A, E, I, O, U, उसका एक part है A, E, और subset है, तो यानि कि यह true हो जाएगा, next है 135, subset of 135, ठीक है, होता ऐसा, कि same element भी हो सकते हैं, अब यहाँ पर समझते है, A, B, C है, यहाँ A है, तो मैंने कहता था, एक element पे अगर bracket आजाए, तो subset होता है, अगर एक element पे bracket आजाए, तो subset होता है, तो यह true है, ठीक है, अब यहाँ इस element A पे bracket लगा, रेकिन belong का sign है, belong के लिए यहाँ bracket नहीं होना चाहिए था, यहाँ bracket है, तो यह belong नहीं होगा, यह false हो गया, तो इने U20 पीस होका सब्सक्राइए ने शकर नहीं होता है, जाएट धिया, नहीं होगा, तो नहीं होगा, तो यह स्मद्ख नूब में एक नच्रोल नूम्बर है, जिवास्च सब्सक्राम कि 9 होगा 12 हो जाएगा ठीक है 18 होगा फिर सीधर 36 होगा ठीक है तो यह numbers हो जाएंगे तो देख पा रहे हो 24 इसका एक part है यह subset होगा तो यह true होगा तो आई हो आपको संग में आगए होगा नोट कर लें चलिए next करते हैं तो next third question इसमें लेखा है let a is equal to 1,2,3,4 पे bracket 5 which of the following statements are correct and why और यह questions दे रहे हैं किसी में belong एकिसी में subset है मैंने आपको बहुत अच्छे सखा है कि किसी set का अगर कोई element है तो belong होगा और उस element पे bracket होगा तो subset होगा ठीक है चलो देख लेते हैं 3,4 subset of a 3,4 bracket में already इसका element है क्या है element और अगर यह element है इस element पे bracket होता है अब इससे confuse में तोना सरफ bracket लगा हुआ है तो यह subset होगा नहीं इस particular element में already bracket लगा हुआ है हमें उसको अगर subset में लिखना तो एक और bracket आना चाहिए लेकर यहां पे bracket नहीं है तो यह false होगा ठीक है और second true हो जाएगा क्यूंकि यहां पे 3,4 और ब्रैकेट जो particular चीज़ी लिखी हो वही same लिखा है तो belong आएगा यह true हो जाएगा one belongs to a बिल्कुल सही है ब्रैकेट इसमें भी नहीं था यदर भी नहीं है true होगा one subset of a false होगा क्यूंकि यहां पे bracket नहीं है one two five one two five bracket लगा हुआ है इन elements पे और subset है तो यह true हो जाएगा तो automatic यह false हो जाएगा क्यूंकि यहां पे belong का sign है ठीक है one two three subset of a one two three अकेला है नहीं यह three or four एक साथ है तो यह चीज तो false हो जाएगी five belongs to a belong का मतलब कहीं आपको five दिख रहा है नहीं दिख रहा है तो belong नहीं कर रहा है नहीं false है और जब भी हम किसी set का subset लिखते तो मैंने बताया था एक कुछ example one two लिया था तो one two one two और five और five जो है वो सबका subset होता है तो five सबका subset होता है तो यह true हो जाएगा और five ब्रैकेट नहीं लगता है याद रखना नहीं लगते हैं तो इसलिए फॉल्स होगा तो यहां पर जो भी आंसर करना था और करेक्ट इंकरेक्ट में करना था जहां पर भी मैंने two लिख रखका है वहां आप करेक्ट लिख दो ठीक है और जहां आप फॉल्स लिखा इसमें इनकरेक्ट लिख दीजिए ठीक है बाकी सब में ऐसी कर ले ना चलिए नेक्स्ट करते हैं तो नेक्स्ट फॉर्थ कुश्चिन इसमें लिखा है राइट डाउन ओल्दा सबसेट ऑप दा फॉलिंग सेट तो सबसेट मैंने दाया था कि एक तो चलिए एक तो जो एलिमेंट पर लगाना है जायर सी बात है वो सेम आ गया अब कोई एलिमेंट है नहीं और मिन अदायता को फाई नल सेट वो सबका सबसेट होता है तो देखो वन टू दू आगे सेकंड पार्ट है नहीं टू की पावर टू एनि फोर आएंगे तो अब एक नल सेट सबके साथ होता है अब नेक्स आते हैं थ्री एलिमेंट है टू की पावर थ्री एट हो गया एट लिखना है तो एक वन को लग कर दिया टू को लग कर दिया थ्री को लग कर दिया अब कमाइन कर सकते हैं तो वन टू को एक साथ कर लिया टू थ्री को एक साथ कर लेंगे कितने हो गए 1,2,3,4,5,6 और एक 1,2,3 जो है वही लिख सकते हो और एक 7 हो गए और एक नल सेट सब के साथ होता है ठीक है तो 8 हो गए 5 का मतलब है एक सेट जिसमें कोई यानि कि टू की पावर जीरो तो कितने सबसेट आएंगे वन अब वन सबसेट एलिमेंट तो है नहीं फाई जो होता है तो इसका एक आंसर वैसे भी था वन तो फाई हो जाए का नल सेट तो यही इसका आंसर होगा तो आई होप सारे आपको संझ आ गया हुए नोट कर लें और अब बात करते हैं तो अगर हम बात करें फाई के सबसेट अगर मुझे लिखने है तो अब यह भी करा एक कुश्चन तो की पावर 0 कि नमबर फैलीमेंट तो है नहीं तो इसका जू सबसेट आएगा निजतन फाई आएगा क्योंकि टू की पावर 0 तो एक होना चीज्चए अशेट फाई आया तो यह तो हुआ तो वह सबसेट और सबसेट का गर मुझे पावर सेट लिखना है बल्किना था तो चाहिए आप ऐसी भी याद रखो paper में और कोई competitive exam में आता है कि बोले number of elements in power set तो जितने number of subset होते तो नहीं तुमारे power set में element होंगे क्लियर तो आई होब आपको समझा गए हो note कर ले चलिए next तो next six questions में लिखा है write the falling edge intervals अब यह intervals की जरूत क्यों है और यह क्या question समझा देता हूं पहले तो जैसे अगर मैं कहूं एक set में natural number लिखने less than 10 तो आप बड़े आराम से लिख लोगे ऐसे करके one two three four five six seven eight मैंने बोला अगर less than ten तो nine तक यह लिखना असान होता है लेकिन अगर मैं कहूं real number लिखने लेकर 10 तक या कुछ भी इस तरीके से बोल दूँ तब तो तो इसे में लिखना बड़ा मुस्किल हो जाएगा सैट में इस तरीके से समझेब ब्रैके लगा के और कॉमा लगा कि हम नहीं लिख सकते हैं तो उस केस में हम नेचरल इस स्ट सर्थ करना होते हैं के तन बनेमिट अब बात करते हैं कि अगर दौनों value included है अगर one भी included है hundred भी included है तो close bracket और अगर सब पोच करो one included है hundred included नहीं है तो इसको बोलते open bracket बस अब इससे कुछ भी कर सकते हो अगर मैंने कह दिया one included नहीं है और hundred भी included नहीं है तो ये लगा देना अगर मैंने का one included नहीं है लेकि hundred that included है तो जो भी included है तो आपको close bracket step का यूज़ करना है ठीक है और अकर included नहीं है यहनि हटाना excluded बोल दें तो open bracket यूज़ करना है मतलब किसी value को exclude करना है तो open bracket और किसी को include करना है तो close bracket तो इसको बोलतें close bracket close bracket इसको बोलतें open bracket ठीक है के लिए अब यह जोट क्यूँ है मैंने तादी real numbers के लिए यूज़ हो क्यूंकि real number infinite हो जाते है किनी भी दो number की बीच में तो इस close bracket हमें यूज़ करना है लिखा है एक सच देट एक्स बिलॉंग्स टू आर मैंने पहले त्यादा आर होता है और एक्स की लिमिट है पाइनस फॉर से स्टार्ट हो रहा है तो बस आप इनीसियल लिखो और फाइन लिखो कहीं भी एक्वल्टू लगा नहीं है यहाँ पर चेक कर लेने है यहाँ पर एक्वल्टू होगा तो यह चीज़ ऐसे आएगा टीक क्लोज ब्रैकेट क्यूंकि एक्वल्टू है इनीसियल लिमिट और यह फाइन लिमिट और दौनों पर एक्वल्टू नहीं है ओपन ब्रैकेट जीरो है और फिर सेवन है तो जीरो कॉमा सेवन जीरो पर यहाँ पर एक एक्वल्टू का लगा हुए तो लगा हुए तो क्लोज ब्रैकेट और यह हो जाएगा ओपन ब्रैक दे रखा है आपको set builder form में लिखना है यह set builder दी form तो है x such that x belongs to r आपको याद हो जब first exercise करवाई थी तो मैंने आपको दो form बताए थी एक set builder एक roaster form set builder को लिखने के तरीका कहता है x such that x belongs to जो भी condition है और वो limit लगानी है तो वही same करना है तो starting करेंगे x such that x belongs to r बस अब x की range बता दू तो x दोनों पर open bracket है तो equal to किसी में मत लगाना minus 3 से 0 बस काम कता हो next हो जाएगा x such that x belongs to r x दोनों पर close लगा हुआ है नहीं दोनों पर equal to लगाना है 6 से 12 हो गया इसमें हो जाएगा x such that x belongs to r और x की दोनों माइनिस 23 से 5 है और 23 पर close bracket है तो यहाँ equal to लगा दो हो गया answer तो आई अब आपको संग में आ गया होगा ठीक है तो आप note कर लें चलिए note करें next question 8th & 9th है अब थोड़ा 8th & 9th भी universal set के बारे में थोड़ा समझना है universal set वह होता है जो भी हमें given set है उन सब element को close कर ले और extra हो जाए जैसे सबोच करें एक element है एक set है जिसमें element है one two और दूसरा set भी है जिसमें element है three four अब मुझे इसके लिए universal set लिखना है तो universal set क्या होता है जो one two three four है यह तो होना ही चाहिए यानि one two three four एक्स्ट्रा लेना है तो ठीक है नहीं है तो ठीक है यह जरूर होना चाहिए उसी को बोलते है universal set given sets के लिए तो पहले में nine करवा रहा हूँ eight तो बहुत आसानी है नाइन में आपको थोड़ा logic भी समझ में आ जागा लिखा है given the sets A, B, C, A में one three five है two four six है zero two four six eight है which of the following may be considered as universal set for all the three sets इन three sets के लिए universal set क्या होगा universal set according to question अलग अलग रहता है ठीक है तो फ्लाला में इन set के लिए देखने है और यह option है first second third fourth यह objective question है तो देख लेते हैं eight तक maximum है और zero है minimum value फिर बागी सारे number है तो यह हो जाएगा इसको check कर लें इसमें देखा है तो zero नहीं है इसमें zero था C में तो यह तो नहीं ले सकते हैं तो इसका answer हो जाएगा third part ठीक है clear हो गया universal set के चलिए इसी वे बेज़ए eight question लिखा है what universal set would you propose according to question हमें देखना है हमें ऐसा set बताना है जो उस चीज को cover कर ले एक्स्ट्रा हो तो ठीक है what universal set would you propose for each of the following first is the set of right-angle triangle और set of ice-riss triangle दौनी पार्ट के लिए same answer हो जाएगा दगो यह बताओ right-angle triangle हो यह किसके पार्ट है triangle के तो यहां पर universal set क्या होगा set of all possible triangle मतलब जितने भी possible triangles है set of उनका set वह जाएगा universal set क्योंकि triangles के अंदर ही तो right-angle और ice-riss दाता है उसी का पार्ट ही तो है तो हमें universal set में ने कहता है यह ऐसा set लिखना हो तो जिसमें बुचीज कवर हो जाए तो set of all possible triangle is the universal set और दोनों में यही आंसर लिख देंगे आपको यही लेगना है क्योंकि triangles का एक पार्ट होगा clear तो यहीं तक यह लाज कुश्चन था इस exercise का 9 आई योग आपको आज सब कुछ समझ में आया तो यह लाइक अभी तक नहीं कर दो यार ठीक है चलिए फिर मिलते है next वीडियो में next exercise का आज के लिए इतना ही हावा हावा हावा